यदि आप 5G services के लॉन्च होते ही 5G में शिफ्ट होने का प्लान बना रहे हैं तो थोड़ा रुक जाइए, हम आपको एक बड़ी जानकारी देने जा रहे हैं। बता दें कि देश की सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी Reliance Jio के पास वर्तमान समय में सबसे ज्यादा एक्टिव ग्राहक हैं। यही कारण है कि टेलीकॉम कंपनी को 4G सेवाएं देने के लिए एक विशालकाय स्पेक्ट्रम संसाधन की आवश्यकता है। वर्तमान समय में Jio और सभी टेलीकॉम कंपनी के ग्राहकों को नेटवर्क कंजेशन का सामना करना पड़ता है, क्योंकि कैपेसिटी लिमिटेड है, जिस कारणवश नेटवर्क कंजेशन ज्यादा होती है। लेकिन जैसे ही 5G services launch होगी, एक बड़ा ग्राहक आधार 5G सेवाओं में शिफ्ट करेगा। भारत में Jio एकमात्र टेलीकॉम ऑपरेटर है जो 5G standalone architecture पर 5G सेवाओं को लॉन्च करेगा। आपको बता दें कि 5G standalone architecture में 5G network को सक्रिय रखने के लिए 4G network की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन 5G non standalone architecture में चीजें थोड़ी अलग है। Jio के जितने ग्राहक अधिक तेजी से 5G में शिफ्ट होंगे, Jio के 4G network पर उतनी ही कम लोड होगी। इससे 4G network की कैपेसिटी खाली होने की संभावना है, जो प्रदर्शन पर सकारात्मक प्रभाव डालेगा। आसान भाषा में बताई जाए तो Jio के 5G services के लॉन्च होने के बाद एक बड़ा ग्राहक आधार 5G सेवाओं में शिफ्ट करेगा, जिस कारणवश 4G network में लोड थोड़ी कम हो जाएगी, जिससे ग्राहक 4G network में अच्छी स्पीड का अनुभव कर सकते हैं। हालांकि मैं इस बारे में स्पष्ट नहीं हूं कि 5G NSA architecture के साथ भी ऐसा होगा या नहीं। 5G non standalone architecture में 4G core की आवश्यकता होती है। हालांकि आपको बता दें कि 5G spectrum और 4G spectrum दोनों अलग अलग होते हैं। इस प्रकार यह भी संभव हो सकता है कि एयरटेल के ग्राहकों को भी एयरटेल की 5G services launch होने के बाद एयरटेल 4G services में अच्छी स्पीड का अनुभव मिले। हालांकि अगर भविष्य में ग्राहकों को 4G network में सुधार नजर आता है तो ग्राहक 4G network को छोड़कर जल्द 5G network में शिफ्ट नहीं होंगे, बशर्ते 5G के प्लान्स महंगी ना हो।
TELECOM NEWS की रिपोर्ट।